दोस्तों, हमारे भारत देश के अंदर कुछ ऐसी रहस्यमयी घटनाएँ हुई हैं, जिन्हें आज तक कोई भी नहीं सुलझा पाया। तो चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं कुछ ऐसे ही रहस्यमयी चीज़ों के बारे में, जिन्हें आज तक कोई नहीं सुलझा पाया। Number one, red rain in Kerala, यानी खून की बारिश। दोस्तों, ये घटना रहस्यमयी घटनाओं में से एक है। इसे आज तक कोई भी एक्सप्लेन नहीं कर पाया और ये आज तक अनसुलझी पहेली की तरह पड़ी हुई है। दोस्तों 5 जुलाई 2001 को 12 बजे के समय लोग मौसम का मजा ले रहे थे, पर अचानक से आसमान में बिजली कड़कना शुरू हो गई। उसके बाद कुछ ऐसा हुआ जिसे देखने के बाद सभी लोग हैरान रह गए। दोस्तों, वहाँ पर अचानक से बारिश होने लगी और वो बारिश ऐसी वैसी बारिश नहीं, खून की बारिश थी। दोस्तों, मैं आपको ये नहीं कहूँगा कि वो बारिश खून की ही बारिश थी। दोस्तों, उस समय जो बारिश हुई थी वो लाल कलर की थी। कई लोगों ने पीले, हरे और काले रंग की बारिश को भी नोटिस किया था। पहले पहले तो साइंटिस्ट को लगा कि ये कोई खास घटना नहीं है, सिर्फ ये डस्ट यानी धूल के कणों की वजह से ऐसा हुआ है। साइंटिस्ट इस बारिश का सैंपल लेके अपनी लैब में जाते हैं और वहां पर टेस्ट करते हैं। उन्होंने टेस्ट करने के बाद पाया कि ये कोई धूल के कण या मैट्योर के पार्टिकल नहीं है, बल्कि वो ऐसे कण थे जो अपने आप में जिंदा थे। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, वो जीवित पार्टिकल्स थे जिनके अंदर जीवन मौजूद था। साइंटिस्ट को पक्का पता लगाना था क्या ये वास्तविकता में जीवित है, तो उन्हें यह जानने के लिए डीएनए टेस्ट करना था, लेकिन उन्होंने पाया कि उस पार्टिकल के अंदर डीएनए ही मौजूद नहीं है, यानी डीएनए ही गायब है। उन पार्टिकल की हरकतें जिंदा सेल की तरह थी, लेकिन उनके अंदर डीएनए कोई मौजूद नहीं था। जब पहली बार वैज्ञानिकों ने इसकी जांच की तो उन्हें पता चला कि इसके अंदर कोई भी किसी प्रकार का डीएनए मौजूद नहीं है। लेकिन लैब में 10 साल इस पर रिसर्च करने के बाद इस पर दोबारा से एक बार एडवांस मशीनों की सहायता से रिसर्च की गई, तब उन्हें पता चला कि इसके अंदर डीएनए सच में मौजूद है। बहुत सारी पब्लिक रिपोर्ट में बताया गया कि ये सब एलियंस ने भेजा है। दोस्तों, मैं जानता हूं कि आप में से बहुत सारे लोगों को इस बात पर भरोसा नहीं हो रहा होगा, लेकिन आप ही जरा सोचिए, जो किसी जगह पर नहीं पाया गया वो आखिर केरला में कहाँ से आया? इसकी कोई भी एक्सप्लेनेशन मौजूद नहीं है। दोस्तों, इस रहस्यमयी बारिश को आज तक साइंटिस्ट भी सुलझा नहीं पाए हैं और ना ही इसके रीजन का पता लगा पाए हैं कि ये बारिश आखिर केरला में हुई क्यों। Number two, sonic boom of Jodhpur. दोस्तों, ये दिसंबर 2012 की वह घटना है जिसने सबको चौंका कर रख दिया। लोगों को एक बहुत ही डीप साउंड सुनाई दिया और वो साउंड एक विस्फोट की तरह लग रहा था। दोस्तों, ऐसा साउंड तब पैदा होता है जब कोई प्लेन आवाज की गति से ज़्यादा तेज चल रहा हो। लेकिन हैरानी की बात यह है कि वो आवाज़ बहुत ज़्यादा ही अजीब थी। उस आवाज़ ने पूरे जोधपुर के लोगों को डरा कर रख दिया, जिसकी वजह से वहाँ के लोग मयन कैलेंडर की भविष्यवाणियों को याद करने लगे, जिसमें लिखा था कि 31 दिसंबर 2012 को दुनिया खत्म हो जाएगी और ये वही दिन था। उस घटना के एक दो दिन के बाद कई लोगों को ये लगा कि इसमें कोई खास बात नहीं है। वहाँ के लोगों को लगा कि यहाँ की आर्मी नए जेट को टेस्ट कर रही होगी, लेकिन आर्मी से बातचीत करने के बाद पता चला कि उस दिन किसी भी जेट को टेस्टिंग के लिए नहीं भेजा गया था। दोस्तों, सोनिक बूम्स की टेस्टिंग करना अलाउड नहीं है, क्योंकि ये आवाज़ इतनी ज़्यादा खतरनाक होती है कि वहाँ के रहने वाले लोगों की घरों के कांच को तोड़ सकती है। इसलिए मिलिट्री सोनिक प्लेन की टेस्टिंग वहाँ पर करते हैं जहाँ लोग नहीं रहते। ऐसी घटना केवल भारत में ही नहीं बल्कि दुनिया की अनेक जगहों पर हुई है, जैसे यूएसए, यूके और बहुत सारी जगहों पर। दोस्तों, कुछ लोग ये मानते थे कि मिलिट्री ने प्लेन की टेस्टिंग की होगी और वहीं कुछ लोग ये मानते थे कि ये काम एलियंस का है, यानी कुछ एलियंस एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, जिसकी वजह से हमें ये आवाज़ सुनाई दी। दोस्तों, आपको ये बात अजीब लग रही होगी, लेकिन उस घटना के कुछ समय बाद वहाँ पर कुछ एलियन साइट्स की रिपोर्ट की गई। दोस्तों, ये घटना बिल्कुल भी अनएक्सप्लेनेबल है। ये सोनिक बूम्स कैसे हुआ आज तक कोई नहीं जानता। नंबर थ्री, जटिंगा। दोस्तों, जटिंगा असम का एक खूबसूरत गांव है। दोस्तों, ये गांव एक अलग घटना के लिए प्रसिद्ध है जो एक सुसाइड से रिलेटेड है। दोस्तों, ये गांव सुसाइड ऑफ द वर्ल्ड के लिए फेमस है और ये घटना हर साल सितंबर से नवंबर के महीने के बीच होती है। रात सात बजे से लेकर दस बजे के बीच वहां के उड़ रहे पक्षी अपने आप अपना बैलेंस होने लगते हैं और वहां के मौजूद घरों और पेड़ों में टकरा जाते हैं और उनकी मौत हो जाती है। दोस्तों, वहां पर रहने वाले लोग इस घटना को सुसाइड का नाम देते हैं, लेकिन इस घटना को सुसाइड नहीं कहा जा सकता क्योंकि पक्षी कभी भी सुसाइड नहीं करते। दोस्तों, आज तक कोई नहीं जानता कि वहां पर सात से दस के बीच में ऐसा क्या होता है जिसकी वजह से अपने आप जो है पक्षी अपना बैलेंस खोने लगते हैं और पेड़ों से टकरा जाते हैं, घरों से टकरा जाते हैं और उनकी मौत हो जाती है। पक्षी कभी भी अपने आप सुसाइड नहीं करते, तो इसके पीछे का कारण क्या है? इस बात ने सभी लोगों को हैरान कर रखा है। यहाँ तक कि साइंटिस्ट भी परेशान है कि इसके पीछे का क्या रहस्य है। यहाँ के ज़्यादातर निवासियों का ये मानना है कि यहाँ पर कोई भूत या ताकत है जो इन पक्षियों को नीचे की तरफ खींच लेती है। दोस्तों, बर्ड दुनिया में बहुत जगह हैं, लेकिन ऐसी घटना और कहीं पर आज तक नहीं हुई है। तो फिर इसी गांव में ये घटना क्यों होती है?
आखिर क्यों जटिंगा में हर साल हज़ारों बर्ड मर जाते हैं? बहुत सारे साइंटिस्ट इस घटना की रिसर्च करते आ रहे हैं और जानने की कोशिश कर रहे हैं ऐसा क्यों होता है। कुछ साइंटिस्ट का कहना है कि ऐसा वहाँ पर सूरज की रोशनी की वजह से होता है। सूरज की रोशनी उनकी आँखों पर पड़ती है, जिसकी वजह से पक्षी अपना बैलेंस खो देते हैं और पेड़ों और घरों पर टकरा कर उनकी मौत हो जाती है। और वहीं पर कुछ का मानना है कि कोहरे के चलते ऐसा होता है। लेकिन दोस्तों, सोचने वाली बात यह है कि ये घटना सिर्फ़ इसी गाँव में क्यों होती है और कहीं पर क्यों नहीं होती? इस बात का जवाब आज भी किसी के पास नहीं है। तो दोस्तों, ये थे कुछ ऐसे अनसुलझे रहस्य जिनका जवाब आज भी वैज्ञानिकों के पास नहीं है। दोस्तों, अगर आपको ये video पसंद आए तो video को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कर दें। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार video देख रहे हैं तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोज मिलती रहें। चलिए हम मिलते हैं आपको किसी और ऐसी ही video में।